हेलो फ्रेट्स वेल्टम टूपे चैनल स्काड़ी विर अर्यंक आप सब तो बता जाता हूं कि मैं हमारी साइट से लेके आ चुना हूं मैं क्लास 12 का अप्लाइड मैस इंडिर चेप्टर चल रहे हमारा जिसमें पढ़ने वाले हैं साइस 13.9 जैसे मैंने आपको प्रॉमिस यह सारा जारा डेली हमारे साइट से छे बचे वीडियो आ रहे है और वह डेली चल रहे है ठीके यहतोते सैस थाहं कोषान है Понomics चल रिजलबेट करता है और वाले पार्ट अप्ट अबुछ सब् न ये बज़े वीडियो आईए डेली आ रही है ठीक है देखना पर भूलना स्टार्ट करते हैं 13.9 उससे पहले मैं मैंने कुछ कॉंसेट बताया था आप तो मैंने इससे प्रीवेस वरे पार्ट में और वो इसी की बेस पर है एक बड़ा पहले आप वो देख लेना पार्ट और फिर आप ये पार्ट जहतना लिंक मैं प्रोवाइड करो इसमें डिस्क्रिप्शन में जातर आप जोइन करो जातर आप देख वान अपॉन फोर इट स्क्रिप्लस ट्व 하면 प्लस फाइव हमें गिवन है अब मरू कि क्या बच्पले अ 2 हुए यहा पर ट्यू देख साथ में कुछ भी नंबर नहीं नहीं हो न अच चिए 4 यहाँआ पर प्लस 5 बाय वार लि открыв हमbayर लिया है यहां पर क्या बचा एक है यहां पर x-square है यहां पर बी एना बी को हमें हाफ करना पड़े रहा क्योंकि हमें completing the square हमें अप्लाई करना पड़ेगा उसमें क्या था मैंने बताया रपको a square प्लस bx plus c equal to 0 है और हमें करना क्या है एक स्क्वेर बी एक स्प्लस c यह बी जो है इसे हमें half करना है का square minus b का half square यह करना है आपका अपना क्या हो रहा completing the square बन जाए रहा कैसे बने रहा यह form और यह form a plus b का whole square मन रहा है और इन्हें solve कर देना आपकी form आजएगी करना क्या हमारा 3x हो गया 5 by 4 b कितना है 3 है तो 8 बर हमने half करा और 8 बर हमने minus करा और साथ में dh समाझ चल रहा है अब हमें करना क्या है 1 by 4 हमारा हो गया x square 3x और यह हमार क्या है 3 by 2 कितना गया x plus यह वाले form यह वाले form और यह वाले form 3 by 2 टूटा square हो गया और 5 by 4 है minus 3 by 4 3 by 2 sorry 5 by 4 minus 3 plus 12 को इतना है रहा 9 4 कितना गया हमार यह यहाँ पर 5 by 4 आ रहा है यहाँ पर इतना है हमारा solve करने पर इतना हमारा 4 by 4 यह इतना गया 1 आ गया तो यहाँ पर क्या हो रहा 1 plus square अब यह रखो यह हमारा x square minus a square यह रही वाले form x square minus a square इसना है formula होता है वो formula क्या होता हमारा last video मैंने बताया था formula जो होता है x square minus a square वो हमारा होता है 1 by 2a log ठीक है और यहाँ पर क्या है रहा x minus a और x plus a ठीक है क्या हो गया हमारा यहाँ पर हमारा यह formula प्लाइट रहना हमें 1 by 4 हो गया 1 by 2a 2a क्या हो गया 1 हो गया और यह हमारा log हो गया x minus a x क्या है हमारा यह रहा x plus 3 by 2 minus a 1 हो गया 3 by 2 plus a और यहाँ पर क्या हो गया प्लस c इन्हें आप solve ड़ाए ना आपका अपने आपके answer आजे रहा यहाँ पर 2 हो गया 8 हो गया हमारा पूरा 2 से 2 cancer हो गया आपकी form आ चुकी है क्या है हमारी last form जो हमारी आने वाली है वो आने वाली है 1 by 8 log 2x plus 1 divided by 2x plus 5 plus c यह हमारा final answer आ गया यानि हम बोर्ष अतने हैं size 13.9 में portion number 1 हमारा क्या हो गया complete हो गया अब बात करते हैं portion number 2 की अब हम आ चुके है portion number 2 पर इसमें क्या है हमारा यह वाली 4 हमें given है यहां से minus जो है पहरे भार लो क्या है रहा हमारा minus हमने भार लिया 1 upon x square minus x minus 1 हो गया और यह साथ में dx हमारा हो गया अब हमें करना क्या है ध्यान से एकला बहुत ही main question होने वाला हमारा exam point से वतारों में अपको यहां पर B है B क्या हमारा one है one का half करना में हमने one का half क्या half क्या half क्या स्क्वेर minus half क्या स्क्वेर और इस साथ में dx हमारा हो गया अब हमें करना क्या है completing the square हमने अप्लाइट रदिया यह वाली फोर्म यह वाली फोर्म और यह वाली फोर्म क्या हो रहा हमारा इसमें हमारा होने वाला है हमें x-1 by 2 3 whole square minus 1 और 1 by 4 यहां minus 1 है और यहांपर क्या है minus 1 by 4 है अहां हमें करना क्या है इसका ऐल समी लिया 4 हो क्या minus 5 by 4 minus 5 by 4 है इसे हम रिखा root 5 और यहांपर 2 3 whole square ठीक है यह लाइग लेर हमारी अहमें करना क्या है यहाँ पर हमें formula apply रहना है कौन से formula apply हो रहा हमारा इसमें x square minus a square है अभी जस्त हमने बढ़ा था x square minus a square क्या होता हमारा 1 by 2a log x minus a x plus a upon plus a यह पर formula चैट कर दो में यह है न हाँ बिल्कुल यह formula हमारा अहां हमें करना है किसी रहा 1 by 2a 2 into में root 5 by 2 हो गया और यह log x minus half हो गया और यह minus में root 5 by 2 upon में x minus half हो गया और यह plus में root 5 by 2 plus c यह वाले form 2 से 2 cancel हो गया हमारा अहां हमें करना है खोड़ा सा रफ ठोली में उपर से अब यहां पर हमें करना क्या है यहां पर हमें करना है minus 1 by root 5 यह log हो गया हमारा यहां पर इतना है रहा हमारा 2 minus 1 minus root 5 यहां पर साथ में x भी आई रहा अपन में 2 2x minus 1 plus root 5 अपन में 2 plus c 2 से 2 cancel हो गया हमारा और हमारा फाइनल अंसर आचता है 2x minus 1 minus root 5 2x minus 1 plus root 5 plus c यह हमारा फाइनल आंसर आचता है अब चाहो तो साथ माइनल सा मिल्टिवेर आचता है यह ही तर छोड़ देना यह भी आंसर आपका पूरा सही है तो यानि question number 2 हमारा पूरा complete हो गया अब बात कर रहे है question number 3 जो हमारा इस वीडियो का last question होने बाला है उससे बाद हमारी exercise cutting point 9 क्या हो कि हमारी complete होगी अब हम बात कर रहे है question number 3 हमारा होने वाला है इसमें क्या हमारा ध्यान से इतना 1 by 2 बहारा गया अंदर क्या बचा हमारा x square minus x by 2 और यहाँ पर minus 1 by 2 यहाँ पर dh हमारा हो क्या अब हमें apply करने complete in the square सिर अप्लाई करते है x by 2 minus half इसका भी half क्या है हमारा 8 by plus क्या 1 by 4 का square 8 by minus क्या 1 by 4 का whole square यहाँ पर dx 1 by 2 यह वाली फोर्म यह वाली फोर्म और यह वाली फोर्म x minus 1 by 1 by 4 का whole square हो गया और यहाँ पर 1 by 2 1 by 4 का whole square minus 1 by 2 minus 1 by 16 हो क्या मारा इसका एलसे में लिए 16 हो क्या मारा minus 8 minus 1 कितना हो गया minus 9 by 16 यानि minus 3 by 4 का whole square dx से हमारा हो गया हम यहाँ पर x square है minus a square क्या होता है अभी जस्त हमने पढ़ा था x square minus a square 1 by 2a log x minus a x plus a plus c फॉर्म यह वाली फोर्म आपलाई करना है और फिर हमारा यह पूरा complete हो गया रहा 1 by 2a 2a 3 by 4 और यह log हो गया हमारा x minus a x minus 1 by 4 minus 3 by 4 upon me x plus sorry x minus 3 1 by 4 और यहाँ पर plus में है formula plus में 3 by 4 हो गया plus c अब हमें करना किस्ता एलसम लेना है परे 2 से 2 cancel हो गया यहाँ 2 बचा और यह बार 2 भी यह 2 से cancel हो गया यहाँ 1 by 3 बचे रहा थोड़ा सा ऊपर से टाय को में क्या बचा 1 by 3 बचे रहा हमारा integral हड़ी गया हां से और यहां से log हमारा आ गया इसका मने एलसम लिया कितना है रहा हमारा 4 x minus 1 minus 3 अपन में यहां पर है रहा हमारा 4 x minus 1 plus 3 plus c यादना 4 यहां भी था और 4 यहां भी था चैंसल हो गया अब कितना है रहा हमारा 1 by 3 log 4 x minus 4 4 x plus 2 plus c 1 by 3 log 2 x minus 2 x minus 2 और यहां से 2 x plus 1 plus c 1 by 3 log final answer के आगया हमारा 2 x minus 2 2 x plus 1 plus c तो यह हमारे क्या है final answer आज को है यानि तीनों parts तीनों जो थे हमारे वो complete होचते हैं first sign card तीन प्रिट हो थे हमारे यानि हमारा part number 9 so 10 वो complete हो गया और exercise 9 थे हमारी वो complete हो रहे हैं अब बात करते हैं part number 11 की बात रहे हैं नेस वीडियो में जो हमारी होगी 13.10 हो रहे हमारी मिलते हैं next वीडियो में अरब वीडियो परसल राएक लाइक करो और चैनल तो सब्सक्राइब तरना तो बनता हैं जल् ले ज्याने सब्सक्राइब करो थेंक्यों सो मच मिलकें next वीडियो में